Hello friend, good morning, this side Rashmi, welcome to the channel. और आज देखने वाले हैं हम लोग 6 दिसंबर 2020 के important current affairs. Video start करते हैं दो इम्पॉर्टेंट लाइंस जो मैंने लिया है हरिवंश राय बच्चन की कविता वापस लौटना पड़ेगा। किस्मत के हर पन्ने पर किस्मत लिखवाना पड़ता है, जिसमें मिसाल का जज्बा है वो दीप जलाना पड़ता है। जी हाँ, कोशिश तो करनी पड़ती है। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। H L two M tokamak is the most advance research device of China is a A anti tank missile, B nuclear reactor, C advance telescope, D assault rifle. H L two M tokamak काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, आपको बताना है ये क्या है। ये चाइना का एक रिसर्च डिवाइस है जो कि एंटी टैंक मिसाइल है, न्यूक्लियर रिएक्टर है, एडवांस टेलीस्कोप है, असॉल्ट राइफल है। तो इसका आंसर है B nuclear reactor. H L tokamak एक artificial sun first advance nuclear fusion reactor है। ओके, ये माना जाता है कि इसको आर्टिफिशियल सन कहा जाता है। जी हाँ, जैसा सन में फ्यूजन रिएक्टर होता है वैसा ही इसमें फ्यूजन रिएक्टर होता है। फ्यूजन रिएक्टर में क्या होता है, दो न्यूक्लियर यूनिट जुड़कर एक न्यूक्लियस बनाते हैं, हीलियम हीलियम मिलकर हाइड्रोजन बनाता है। वैसे ही यहाँ पे न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर होगा और ये चाइना एक पहला कंट्री है जिसने फर्स्ट न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर बनाया है, जिसको आर्टिफिशियल सन भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। Bhasan Char island is in news related to A Myanmar, B Thailand, C Bangladesh, D China. Bhasan Char island काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, आपको बताना है ये किस प्लेस से रिलेटेड है। म्यांमार, थाईलैंड, बांग्लादेश, चाइना। तो इसका आंसर है सी बांग्लादेश। जी हाँ, ये बांग्लादेश से ही रिलेटेड है। जिस तरह से हम सभी जानते हैं कि म्यांमार में जेनोसाइड किया जा रहा था रोहिंग्या रिफ्यूजी का, तो बांग्लादेश सबसे आगे आता है और उन लोगों को हेल्प करता है। इसी में अभी हाल में रोहिंग्या रिफ्यूजी के लिए बांग्लादेश में एक प्रॉपर आइलैंड को रिफ्यूजी आइलैंड घोषित किया गया है, उनको हाउसिंग फैसिलिटी दी जाएगी वहाँ पे। तो कौन सा ये आइलैंड है? भसन चार आइलैंड।
Question number 3, World Soil Day is celebrated on 1st December, 4th December, 5th December, 6th December. World Soil Day अभी हाल में सेलिब्रेट किया गया है और इसका आंसर है सी 5 दिसंबर। देखिए 5 दिसंबर को हम लोग वर्ल्ड सॉइल डे मनाते हैं। 1 दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है। 4 दिसंबर को इंडियन नेवी डे मनाया गया है, तो याद रखिएगा। 5 दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे मनाया जाता है। सबसे पहले ये स्टार्ट किया गया था 2013 में और इसे स्टार्ट करने वाली ऑर्गेनाइजेशन थी food and agriculture organisation. Exam में थीम भी आ जाता है, अगर आपका आसपास एग्जाम है तो थीम याद रखिएगा। Theme of this year is keep soil alive, protected soil biodiversity. Okay, question number 4, which state come up with 15 online service? Madhya Pradesh, Assam, Telangana, Orissa. अभी हाल में 15 ऑनलाइन सर्विस स्टार्ट की जा रही है। ये सर्विस फिशिंग फैसिलिटी को प्रमोट करने के लिए स्टार्ट किया जा रहा है। तो आप ऑप्शन देख के भी समझ सकते हैं इसका आंसर। इसका आंसर है डी उड़ीसा। उड़ीसा में अभी हाल में 15 ऑनलाइन सर्विस स्टार्ट किया गया है। Question number 5, who own the PETA person of the year 2020 award? Virat Kohli, Gitanjali Rao, John Abraham, Kangana Ranaut. इसका आंसर है C John Abraham. PETA person of the year 2020 दिया गया है जॉन अब्राहम को। पेटा का फुल फॉर्म क्या होता है? People ethical treatment of animal. ये ऑर्गेनाइजेशन एनिमल वेलफेयर के लिए काम करता है। विराट कोहली को 2019 में दिया गया था PETA person of the year award. Gitanjali Rao काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है क्योंकि best kid of the year 2020 का अवार्ड दिया गया है गीतांजलि राव को। कंगना रनावत भी न्यूज़ में है क्योंकि इनको पद्मश्री 2020 का अवार्ड दिया गया है। Question number 6, joint naval exercise PASSEX is an exercise between India and USA, Australia, Russia, Thailand. अभी हाल में पासेक्स एक्सरसाइज हुआ है जो कि नेवल एक्सरसाइज है, वो इंडिया और किस कंट्री के बीच में हुआ है? तो इसका आंसर है सी रशिया। जी हाँ। Question number 7, which of the following is world's largest squirrel species? Indian giant, Malayan giant, grizzle giant, Vietnam giant. अभी हाल में एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में ये बताया गया कि स्क्यूरल स्पीसीज की संख्या घटने वाली है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्क्यूरल स्पीसीज कौन सा है? तो इसका आंसर है Option number B Malayan giant. जी हाँ, मलायन जेंट स्क्विरल वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्क्विरल है और वो इंडिया में भी मिलता है। अभी हाल में एक रिपोर्ट आई है जिसमें ये बताया गया है कि 90% जो मलायन जेंट है वो इंडिया से ख़त्म हो जाएगा बाय 2050। ये रिपोर्ट रिलीज़ किया है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। आईयूसीएन में मलायन जेंट का जो पोजीशन है वो है नियर थ्रेटेंड। और इंडिया में ये कहाँ कहाँ मिलता है? वेस्ट बंगाल, सिक्किम, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय एंड नागालैंड। आप इस पिक को देखिए, मलायन जेंट जो है वो दूसरे जेंट से अलग होता है, उसमें येलो और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन होता है। ये वर्ल्ड में भी बहुत सारे कंट्री में मिलता है, China, Thailand, Laos, Vietnam, Burma और Malayan peninsula. Question number 8 देखते हैं। Recently which city raise municipal bond under mission Amrut? Mission Amrut एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम है, इसके अंतर्गत म्युनिसिपल बॉन्ड लॉन्च किया गया है। इसमें कौन सी सिटी सबसे ज़्यादा म्युनिसिपल बॉन्ड के द्वारा फंड रेज कर पाई है? तो इसका आंसर है सी, लखनऊ। जी हाँ, लखनऊ ने सबसे ज़्यादा म्युनिसिपल बॉन्ड रेज किया है। याद रखिएगा, अमृत एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम है। अमृत मिशन, जिसका फुल फॉर्म है Atal mission for rejuvenation and urban transformation, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग के द्वारा ये फर्स्ट टाइम लॉन्च किया गया था 2015 में। Every household access tap water, proper sewerage connection, centrally sponsored scheme. देखिए, स्कीम दो तरह के होते हैं, centre sector scheme, centre sponsored scheme. ये जो स्कीम है वो सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम है और रेशियो क्या है, एट्टी इज टू ट्वेंटी, यानी गवर्नमेंट इसमें 80% फंड करती है। अमृत के ही अंदर एक और योजना जो काफ़ी रिनाउंड है वो है हृदय योजना। अमृत हृदय योजना के अंतर्गत स्मार्ट सिटी मिशन बनाया जा रहा है और स्वच्छ भारत मिशन को भी प्रमोट किया जा रहा है। तो याद रखिएगा Amrut mission. Question number 9, cannabis is in news is a A medicine for headache, B rat killer, C medicinal plant, D toxin. Cannabis काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, वो क्या है? Headache medicine, rat killer, medicinal plant, toxin. तो इसका आंसर है सी मेडिसिनल प्लांट। यहाँ पे पिक बता रहा है, इसका आंसर है medicinal plant. UN commission on narcotic drug ने अभी हाल में कैनबिस को डेंजरस ड्रग की कैटेगरी से हटा दिया है। देखिए, कैनबिस जो था वो पहले माना जाता था कि वो टॉक्सिन है और इससे क्या होता है, एडिक्टेड ड्रग है ये, जो कि हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। किंतु अभी हाल में रिसर्च ने ये प्रूफ किया है कि कैनबिस जो है वो मेडिसिनल प्लांट है जो कि एनर्जेटिक रखता है। Question number 10, which court directed the installation of compulsory CCTV camera at all police station? अभी हाल में कौन से कोर्ट ने कहा है कि सीसीटीवी कैमरा कंपलसरी होना चाहिए पुलिस स्टेशन में? दिल्ली, मद्रास, इलाहाबाद, सुप्रीम कोर्ट। तो इसका आंसर है डी, सुप्रीम कोर्ट। 5 दिसंबर का क्वेश्चन ऑफ द डे था, Who among the following recommended minimum support price? A. Food Producer Organization, B. SEBI, C. Commission for Agriculture Cost and Prices, D. Forward Market Commission. तो इसका आंसर है C, Commission for Agriculture Cost and Prices. और बिल्कुल Commission for Agriculture Cost and Prices के द्वारा ही मंडी भी बनाई जाती है। और इसका आंसर दिया है आईएएस मेकर दिल्ली भानु यादव ने और महाबोधि पॉइंट ने। थैंक यू फॉर दैट। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे देखते हैं। India witness the largest decline in malaria case according to World Malaria Report. आपको बताना है कि ये रिपोर्ट किसने रिलीज किया है। This report is released by Food and Agriculture Organization, World Health Organization, Institute of Economic Peace, UNDP. तो प्लीज़ इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। Thank you.